Hello and welcome guys, welcome to the my channel mister Aamir. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो Whirlpool का fridge है हमारे सामने और आज हम लोग thermostat को सेटिंग करने के बारे में बताएंगे। या हमारे पास जो ये फोर स्टार का रेटिंग का fridge है जो काफ़ी बेहतर है और इसमें जो वारंटी दिया हुआ रहता है इसमें टेन ईयर्स का वारंटी कंप्रेसर का इसमें दिया हुआ। अब हम लोग बात करेंगे इसका प्रोसेस के बारे में, किस तरह से आपको सेटिंग करना है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ हाई मीडियम लो, इसमें आपका thermostat जहाँ पर रहता है वो इसमें दिया हुआ रहता है हाई मीडियम लो। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा यहाँ पर किस तरह से आप इसको सेटिंग कर सकते हो। ये आपको राइट लेफ्ट घुमाने के इसमें ऑप्शन रहता है। यहाँ पर कुछ डिटेल दिया हुआ है, जैसे कि जहाँ पर आपका thermostat रहेगा राइट साइड में आप देखोगे न्यू में Whirlpool का, तो यहाँ पर कुछ डिटेल दिया हुआ है और इसमें यह भी लिखा हुआ है कि कुछ और डिटेल आपको अगर आपको चाहिए तो आप अपना जो मैनुअल रहेगा उसमें आप देख करके इससे समझ सकते हो, ठीक है। एंड गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो किस तरह से इसका डिज़ाइन किया हुआ गया है, काफ़ी बेहतर डिज़ाइन दिया हुआ और इसको किस तरह से सेटिंग करना है वो वन बाई वन मैं आप लोगों को अभी बताने वाला हूँ। इसमें वन पे सेटिंग करना है, टू पे, थ्री पे, फोर पे या किस में आपको सेटिंग करना है, पूरा डिटेल इस video में आप लोग को बताऊंगा, तो video पे आप लोग बने रहे, ठीक है। एंड गाइस यहाँ पर डिफ्रोस्ट सिस्टम रहता है, वो भी मैं सेटिंग में आप लोग को बताऊंगा। उससे पहले हम लोग को समझना ये है कि ये कूलिंग चेम्बर के बारे में, ये जो मेन जो कूलिंग चेम्बर होता है इसी का मेन रोल होता है thermostat, उसी पे काम करता है, ठीक है। जैसे कूलिंग चेम्बर का काम ये रहता है कि पूरा आइस बना लेना, आइस बना लेने के बाद thermostat का काम ये रहता है कि ऑटोमेटिकली इसको कंप्रेसर जो हमारा रहेगा ऑटोमेटिक उसको बंद करना, ठीक है। कंप्रेसर अगर बंद रहेगा जो आइस उसके बाद जो हमारा रहेगा कूलिंग चेम्बर में, ये जो कूलिंग चेम्बर है यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपका कुछ कूलिंग भी यहाँ पर बना था तभी यहाँ पर पानी गिर रहा है, ठीक है। तो कूलिंग चेम्बर का काम ये रहता है कि जैसे कि आपका आइस पूरा बन गया, आइस बनने के बाद ऑटोमेटिकली आपका thermostat जो रहेगा वो ऑटोमेटिकली कट ऑफ हो जाएगा। कट ऑफ होने के बाद जो हमारा आइस रहेगा वो गल जाएगा। गल जाने के बाद हमारा जो सेंसर है वो सेंस करेगा, उसके बाद फिर ऑटोमेटिक वो कंप्रेसर स्टार्ट हो जाएगा, फिर से कूलिंग सिस्टम आपका होने लगेगा। तो अब हम लोग बात करेंगे इसको किस तरह से आपको सेटअप करना है, कौन से मौसम में, ठंडा, गर्मी, बरसात, किस तरह से आप इसको सेटअप कर सकते हो, वो प्रोसेस मैं आप लोग को बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर बल्ब का सिस्टम है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर नीचे में एक बल्ब लगा रहता है, अगर बल्ब में कुछ प्रॉब्लम होता है तो आसान तरीके से आप उसे खोल करके चेंज कर सकते हो। एंड गाइस अब हम लोग आ जाते हैं अपने रेगुलेटर की तरफ। इस रेगुलेटर में यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ नंबरिंग वन टू थ्री फोर five और सिक्स, इस तरह से इसमें अंकित किया हुआ गया है नंबर। तो आप इसको देख करके समझते हो और इसको आप घुमा करके अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पर भी दिया हुआ है कि सिस्टम ऊपर देखिए कूलिंग कंट्रोल लिखा हुआ है, यहाँ पर टू दिया हुआ है, देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है टू। तो टू का मतलब है यहाँ पर आप टू पे अपने सेटअप कर सकते हो ठंडा में, ठीक है, अपने हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हो। यहाँ थ्री फोर दिया हुआ है, थ्री फोर का मतलब है कि जैसे कि आपका बरसात का समय जो आता है, बरसात का समय में आप थ्री फोर में इजी तरीके से रख सकते हो। थ्री फोर में रखने से आपका कोई तरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा, वो अच्छे तरीके से वर्क करेगा। उसके बाद लास्ट में दिया हुआ है फाइव सिक्स।
फाइव सिक्स में रखने से फ्रेंड्स आपका ये होगा कि जब आपका गर्मी का समय आएगा, गर्मी में कोई तरह का प्रॉब्लम आपको नहीं देखने को मिलेगा। इसमें कूलिंग के हिसाब से आपका कूलिंग बेहतर करेगा और अच्छा तरीके से आपका फ्रिज वर्क करेगा, कोई तरह का प्रॉब्लम इसमें नहीं आएगा गर्मी में अगर आप फाइव सिक्स में सेटअप करते हो तो। बस यही प्रोसेस इसका। एंड गाइस अब मैं आप लोगों को बता दूँ डिफ्रोस्ट सिस्टम, अगर आप इसमें जो एक बटन देख रहे हो यहाँ पर दिया हुआ है डिफ्रोस्ट सिस्टम, अगर आप इस पर टाइप कर दोगे, यहाँ पर टाइप कर दोगे तो ऑटोमेटिकली डिफ्रोस्ट में चलेगा और आइस जो आपका बना रहेगा ऑटोमेटिकली पूरा गला देगा। बस यही सिस्टम है इसका। अगर video पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के लिए इतने ही, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।